हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, D.J. Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे इतिहास की और राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हमने क्या देखा था प्यारे दोस्तों, मेवाड़ का इतिहास पढ़ रहे थे। मेवाड़ के इतिहास के अंतर्गत काफी कुछ पढ़ रहे थे। बड़ा रोमांटिक सीन चल रहा था और पद्मिनी का दृश्य चल रहा था प्यारे साथियों, और आप भी इसके साथ ही जुड़े हुए थे मौज मस्ती में साथ। हम दुआ करते हैं, आशा करते हैं कि सब स्वस्थ होंगे। स्वास्थ्य के साथ साथ आपके साथ हम जुड़ने का कार्य कर रहे हैं और चलते हैं प्यारे दोस्तों, आज कल यानी कि कल जो क्लास पढ़ी थी उसका थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, उससे मैं आपको जोड़ने का प्रयास करता हूं, जोड़ के फिर नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। चलिए, क्या देखा था पिछली क्लास में हमने? हमने बात की थी मेवाड़ की, और मेवाड़ में कहाँ तक पहुंच गए थे प्यारे साथियों? हम पहुंच गए थे रावल रतन सिंह तक। कहाँ तक पहुंच गए थे? रावल रतन सिंह तक पहुंच गए थे। रावल शाखा का रतन सिंह जो अंतिम शासक माना जाता है, और अंतिम शासक की जानकारी शेरशाह सूरी के विद्वान मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखी गई पद्मावत से हमें मिलता है। किससे मिलता है भाई? पद्मावत से हमें जानकारी मिलती है। किस प्रकार की जानकारी मिलती है? ये रचना जो पद्मावत है यह 1540 में की गई। किसके द्वारा? पद्मावत मलिक मोहम्मद साई मलिक मोहम्मद जायसी की एक रचना मानी जाती है, जिसकी रचना 1540 में की गई। कब की गई भाई? 1540 में की गई। और 1540 में इसकी रचना करने के साथ ही ये अवधी भाषा में, कौन सी भाषा में की गई थी भाई? अवधी भाषा में की गई। ये पद्मावत एक प्रेम कहानी है। क्या ये प्रेम कहानी है? अब इसकी जानकारी का समर्थन करने वाले कौन कौन है आपके? मुहणोत नैणसी है, मुहणोत नैणसी, इसके बाद टॉड, दशरथ शर्मा और गोपीनाथ शर्मा। ये इसका समर्थन करते हैं कि ये कहानी सत्य है या नहीं है। इसका समर्थन करने वाले कौन हैं? ये सारे लोग हैं। और बात करें इसका विरोध, जब समर्थन होता है तो विरोध भी होगा इस चीजों का। अब क्या कंडीशन है, इसका विरोध करने वाले हैं गौरी शंकर हीराचंद ओझा और सूर्यमल विश्रण। ये कहते हैं कि ये तो बकवास है। क्या है? पद्मिनी का ऐसा कोई दृश्य हुआ ही नहीं, ऐसी कोई जानकारी हमें प्राप्त होती ही नहीं। ये विरोध करने वाले कौन है? गौरी शंकर हीरा चंद ओझा और कौन आपके मोणोत नैणसी, सॉरी सूर्यमल मिश्रा। कौन है ये विरोध करने वाले व्यक्तियों में से? अब विरोध करते हैं ये किसकी? पद्मिनी की कथा की। और बात करें यहां पर किसका? पद्मावत कथा या प्रेम कथा या पद्मावत कथा या पद्मावत ग्रंथ के अनुसार हम देखें तो उसमें किसका उल्लेख मिलता है? हमें रूपकों का उल्लेख मिलता है। किसका उल्लेख मिलता है भाई? रूपकों का उल्लेख मिलता है। रूपकों के द्वारा अर्थात इसमें रतन सिंह को मन बताया गया। क्या? कहानी का मन बताया गया। कौन सी कहानी का? पद्मावत जो कहानी है उसका मन कौन है? रतन सिंह। उसका शरीर चित्तौड़गढ़ दुर्ग है। क्या है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग है। उसकी बुद्धि पद्मिनी को बताया गया है। हीरामन तोते को इसका गुरु बताया गया है। सबसे महत्वपूर्ण स्थान किसका? गुरु का होता है। और हीरामन तोते को इसको क्या बताया गया? इसका गुरु बताया गया। और बात करें यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी को इसकी माया, मोह माया बताया गया और राघव चेतन को इसका तांत्रिक या शैतान सबसे खतरनाक आदमी बताया गया। क्या बताया गया अभी? सबसे खतरनाक आदमी किसको बताया गया? राघव चेतन को बताया गया। अब देखिए, हमने बात की थी कहानी के माध्यम से, हमने समझना चाहा था और किस प्रकार से ये कहानी घटित होती है प्यारे दोस्तों, वो जानकारी आप प्राप्त कीजिए। देखिएगा, अब बात करने वाले हैं किस प्रकार से आपको पता है कि राजा गंधर्व सेन कहाँ का शासक हुआ था? श्रीलंका का। इधर जो शासक बन जाता था कौन? रतन सिंह शासक बन जाता है। कहाँ का? मेवाड़ का या चित्तौड़गढ़ का। वो जो शासक बनता है, इसका जो शासनकाल माना जाता है 1301 से लगाकर 1303 तक इसका शासनकाल माना जाता है रावल रतन सिंह का। रावल रतन सिंह इधर शासक बन तो गया था प्यारे दोस्तों, लेकिन कहा जाता है इसी दौरान गंधर्व सेन के यहाँ जो गंधर्व सेन था ये कहाँ का राजा था? ये सिंगल द्वीप का राजा हुआ करता था। कहाँ का राजा हुआ करता था वही? सिंगल द्वीप का राजा कौन हुआ करता था? गंधर्व सेन। और इसकी पत्नी थी चंपावती, यानी रानी कौन थी? चंपावती। इसके एक पुत्री हुआ करती थी पद्मिनी। कौन थी? इसकी एक पत्नी थी पद्मावती। और पद्मावती के पास एक तोता था जिसका नाम था हीरामन तोता। क्या था भाई? हीरामन तोता। ये गागरोनी किस्म का या हीरामन किस्म का हुआ करता था। इस तोते की विशेषता थी कि ये हूबहू मानव की आवाज में बातें किया करता था। एक दिन इस पिंजरे से, कौन से पिंजरे से? इस पिंजरे से ये तोता उड़ जाता है। क्या उड़ जाता है भाई? तोता उड़ जाता है। और तोता उड़कर कहाँ आ जाता है भाई? यहां पर आ जाता है अपने, कहां पर आ जाता है? राजस्थान आ जाता है। और यहां से उड़कर कहां से? श्रीलंका से उड़कर मेवाड़ आ जाता है। कहां जाता है? अपने मेवाड़ में आ जाता है। और मेवाड़ में आकर इसको एक शिकारी पकड़ लेता है। इस तोते को कौन पकड़ लेता है भाई? शिकारी पकड़ लेता है। अब शिकारी से ये बोलता है, बातें करता है। क्या करता है भाई?
बातें करता है और बातें करने के दौरान क्या करता है कि मुझे मत मारो, मैं आपको बहुत सारी जानकारियां दूंगा। तो मेरे को जानकारी क्या करना, शिकारी तो शिकारी ठहरा भाई, उसको तो व्यापार करना, या तो बेचकर या फिर क्या करेगा शिकारी, तो या तो मार कर खाएगा या बेचेगा। तो कहा जाता है इसको ये शिकारी किसको बेच देता है, ब्राह्मण को बेच देता है। किसको बेच देता है? इस तोते को ब्राह्मण को बेच देता है। और ब्राह्मण को बेच देने के पश्चात एक दिन ब्राह्मण कहाँ आता है? राज दरबार में आता है। कहाँ आता है? राज दरबार में। कहाँ? राज दरबार में आता है। और राज दरबार में आता है तो उसने सोचा ये बातें करता है ब्राह्मण से, कौन ये तोता, और ब्राह्मण से बातें करता है तो कहा जाता है कि भाई साहब कि आप यहाँ क्या कर रहे हो, ये वो, आप तो बढ़िया ऊंची ऊंची देता है किसके, ब्राह्मण के। और ब्राह्मण जब राज दरबार में जाता है तो इस तोते को साथ में लेकर चला जाता है। जब राव रतन सिंह क्या था, राजकुमार हुआ करता था। राव रतन सिंह क्या था उस टाइम पे, राजकुमार था। क्या था भाई? राजकुमार था। कौन? राव रतन सिंह। राव रतन सिंह देखता है इसको, कौन? रावल रतन सिंह। रावल रतन सिंह इस तोते को देखता है और इस ब्राह्मण से, किससे प्यारे दोस्तों, इस ब्राह्मण से, इस ब्राह्मण से तोते को खरीद लेता है। किसको? तोते को क्या खरीद लेता है? खरीद लेता है, खरीद लेता है। ठीक है, इस तोते को ब्राह्मण से खरीद लेता है और मनचाहा दाम तोते को दे, इसको ब्राह्मण को दे देता है। ब्राह्मण ठेरी बुद्धिजीवी, और कहा जाता है जब ब्राह्मण से तोते को खरीद लिया तो ये दोनों आपस में वार्तालाप करने लगते। कौन? एक तोता और रतन सिंह एक दिन बगीचे में ऐसे टहल रहे थे कि आपके पास सब कुछ है। क्या है? सब कुछ है आपके पास। किससे? रतन सिंह से तोता बातें कर रहा है। कौन बातें कर रहा है भाई? रतन सिंह से तोता बातें कर रहा है कि आपके पास सब कुछ है। कौन बातें कर रहा है? ये आपका तोता है। कौन? ये आपका तोता है भाई। और ये किससे बातें कर रहा है? ये रतन सिंह से बातें कर रहा है। किससे? रावल रतन सिंह से बातें कर रहा है। ठीक है, रावल रतन सिंह से बातें कर रहा है। ये ये तोता है। ठीक है, ये पैर बन गए, ये पैर इसके। ठीक है, ये तोता किससे बातें कर रहा है? रावल रतन सिंह से। इसके कंधे पर बैठा है। किसके कंधे पर? यहाँ पर ये रावल रतन सिंह, रावल रतन सिंह के कंधे पर बैठा है तोता। कौन बैठा है भाई? तोता रावल रतन सिंह के कंधे पर बैठा है। कहाँ पर बैठा है भाई? यहाँ पर ये देख रहे हैं आप।
ये रावल रतन सिंह का ये कंधा, ये रतन सिंह घूम रहा है यहाँ पर पार्क में, गार्डन में, और ये बढ़िया सा अच्छे से मुकुट उकुट लगाया हुआ है और ये कंधे पर तोता बैठा है और बातें कर रहा है। किससे? रावल रतन सिंह से। कि आपके पास सब कुछ है लेकिन सौंदर्य की कमी आपके पास है, सौंदर्य की कमी हमारे पास है। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि वहां जाके हरम में जाकर देख कितनी सुंदर सुंदर रानियां पड़ी हुई है, तो देखकर चकित हो जाएगा। अरे सब देख लिया, क्या सब देख लिया, सब देख लिया। और सब देख लेने के पश्चात क्या कंडीशन प्यारे दोस्तों कि नहीं है कि मैं बताता हूं जैसी सुंदर की कैसी, कि रानी पद्मिनी की जैसी, अर्थात जो राजकुमारी, कौन? राजकुमारी, और राजकुमारी कौन? पद्मिनी। कौन प्यारे दोस्तों? पद्मिनी के बराबर सुंदर नहीं है। इसके बराबर सुंदर नहीं है। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों इस पद्मिनी को उस जमाने का सबसे सुंदर नारी रत्न माना जाता था, और पद्मिनी के बराबर सुंदर तो है ही नहीं। ये तोते और जो तो इतनी सुंदर, हाँ कि भाई साहब इतनी सुंदर, इतनी सुंदर, इतनी सुंदर कि राव रतन सिंह के, रावल रतन सिंह के दिल और दिमाग में पद्मिनी छा गई। ये उठे तो पद्मिनी, सोए तो पद्मिनी, जागे तो पद्मिनी, दिमाग में पद्मिनी चले और कुछ नहीं दिमाग में आए। ये बावड़िया सा हो गया, पागल सा हो गया, और पागल सा हो गया तो ये कहां पर लगभग बारह वर्षों तक किसको, बारह वर्षों तक किसको, पद्मिनी को, किसको, पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए क्या करता है, यात्राएं करता है। कहां की? सिंगल द्वीप की। किसकी? सिंगल द्वीप की कई बार यात्राएं करता है, लेकिन इसको सफलता नहीं मिलती प्यारे दोस्तों। किसको? रावल रतन सिंह को जब सफलता नहीं मिलती, इसको देख भी नहीं पाता। लेकिन कहा जाता है एक बार ये योगी के भेष में गया हुआ था। कहां गया हुआ था भाई? एक बार ये योगी के भेष में गया हुआ था। और कहां पर? राजा गंधर्व सेन। कहां पर? राजा गंधर्व सेन। कहां पर? गंधर्व सेन के यहां। किसके रूप में गया था? ये जोगी के बीच भेष में गया था या योगी के भेष में गया हुआ था। उसी दौरान कहा जाता है योगी के भेष में गया हुआ था। उसी दौरान ये भ्रमण के दौरान, कब? भ्रमण के दौरान, भ्रमण के दौरान किसको देखता है? भ्रमण के दौरान ये पद्मिनी को देखता है। पद्मिनी को देखता है तो ये आश्चर्यचकित हो जाता है और इस पर मोहित हो जाता है। पहले तो दिल और दिमाग में छाई हुई थी, अब तो मस्तिष्क रक्त हाथ पांव नसाओं में सब में छा गई। कौन छा गई? पद्मिनी। और अब पद्मिनी को प्राप्त करने की जोर जिज्ञासा हो गई। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये योगी बनकर कहां उपस्थित होता है? रावल गंधर्व सेन या राजा गंधर्व सेन के दरबार में, गंधर्व सेन के दरबार में उपस्थित होता है। गंधर्व सेन के दरबार में उपस्थित होता है तो प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि इसने कई बार इसके स्वयंवर रचे हुए थे, लेकिन ये किसी को पसंद नहीं करती थी। कौन? रानी पद्म, ये राजकुमारी पद्मिनी। तो एक बार इसी प्रकार का स्वयंवर रचा गया। स्वयंवर क्या रचा गया कि यहाँ पर टूर्नामेंट का आयोजित किया गया। किसका आयोजित किया गया? टूर्नामेंट का आयोजित। और कौन, किसका? शतरंज का। किसका? शतरंज का टूर्नामेंट आयोजित किया। और इस टूर्नामेंट में आपको पता है एक टेबल, ये बीच में टेबल लगा दी गई। क्या टेबल लगा दी गई इधर, और इस टेबल पर कौन बैठ गया? एक साइड में ये कुर्सी लगा दी गई भाई, ये चेयर लगा दी गई, और इस चेयर पर यहाँ पर जो चेयर लगी हुई है, चेयर पर कौन, एक चेयर इधर लगा दी गई, एक चेयर इधर लगा दी गई, और इस चेयर पर एक चेयर इधर लगा दी गई, और इस चेयर पर गंधर्व सेन कौन बैठा है? इधर तो कौन, गंधर्व सेन बैठ गया, और एक तरफ कौन, शतरंज का खेल आयोजित किया। और शतरंज का खेल आयोजित करने के बाद प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन मिलती है, एक तरफ तो ये गंधर्व सेन बैठ गया। कौन बैठ गया भाई? ये गंधर्व सेन बैठा हुआ है इस पर पैर लटका कर, और यहाँ पर पासे किसका, चौपड़ पासे का खेल खिलाया जा रहा है। किसका? चौपड़ पासे का खेल खिलाया जा रहा है। और एक तरफ सामने वाले जितने भी राजा आते, इसने कई सारे राजाओं को आमंत्रित किया, और कई सारे राजाओं को आमंत्रित करने के दौरान कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि कई सारे राजाओं ने इसको पराजित कर दिया। किसको? और उसमें एप्लीकेशन फॉर्म किसने भी डाला था? अपने रतन सिंह ने भी डाला था। इस टूर्नामेंट में, किसमें, इस टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए रतन सिंह भी पहुंचे। कौन पहुंचे? रतन सिंह भी पहुंचे। और रतन सिंह पहुंचने के पश्चात इसने कई राजाओं को गंधर्व सेन ने पराजित कर दिया था। किसने? एक तरफ तो ये गंधर्व सेन, गंधर्व सेन बैठा, गंधर्व नहीं, गंधर्व सेन, कौन? गंधर्व सेन। और इधर गंधर्व सेन ने कई राजाओं को पराजित करके अंत में कौन बच जाता है प्यारे दोस्तों? रतन सिंह बच जाता है। कौन? रतन सिंह बच जाता है। और तीन बार इनके बीच में गेम होता है, और तीनों बार, तीन बार तीनों पारियों में गंधर्व रतन सिंह किसको पराजित कर देता है? गंधर्व सेन को पराजित कर देता है। उतना टैलेंट आदमी था जिसको शतरंज खेलने का ज्ञान था। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों इस टैलेंट के कारण ये कहां पर, यहां पर विजय प्राप्त कर लेता है। कौन? रतन सिंह। और गंधर्व सेन को पराजित कर देता है। गंधर्व सेन जब पराजित हो जाता है, पराजित हो जाने के पश्चात इससे कहता है रतन सिंह से कि मांगो कि क्या चाहिए तुम्हें, धन चाहिए, दौलत चाहिए, वो चाहिए, ये शोहरत चाहिए, क्या है? कि भाई मैं खुद मेवाड़ का राजा, जो सबसे बड़े दुर्ग का, राजस्थान का गौरव कहलाने वाला दुर्ग चित्तौड़गढ़ का राजा, में राजस्थान का ऐसा दुर्ग जिसमें खेती होती है, ऐसे दुर्ग का राजा जो राजस्थान का गौरव कहलाता है, उसे दुर्ग का राजा इस अपने पास धन संपदा खूब है कि खूब धन संपदा है, सब कुछ है, राज्य भी खूब बड़ा है, तेरे से भी बड़ा है। कि कहा जाता है फिर क्या चाहिए आपको? कि कुछ नहीं चाहिए, कि आपकी ये जो बेटी है ना, इस बेटी का, इस बेटी का विवाह हमारे साथ कर दीजिए। किसका? इस बेटी का विवाह कर दीजिए। और कहा जाता है प्यार दोस्तों, इससे अच्छा वर कहाँ मिलेगा भाई, इससे अच्छा वर कहाँ मिलेगा? और कहा जाता है रतन सिंह का, और किसका? इधर रतन सिंह, किसका? रतन सिंह का और पद्मिनी का। किसका प्यार दोस्तों? इधर रतन सिंह और रतन सिंह और पद्मिनी का विवाह कर दिया जाता है, वहीं पर विवाह कर दिया जाता है, गठबंधन कर दिया दोनों का, विवाह हो जाता है। विवाह हो जाने के पश्चात इसको कहाँ ले आता है? ये यहाँ पर मेवाड़ ले आता है। कहाँ ले आता है भाई? मेवाड़ लेकर आता है भाई साहब, लेकर ही आया। हाँ? बुरे नजर वाले तेरा मुंह काला, साले दूसरों की नजरें पड़ गई इस पे, हैं, दूसरों की नजरें पड़ गई। और भाई साहब ये मेवाड़ में आई थी, आने के पश्चात की भाई अब बड़े प्रो, प्रोग्राम प्रोग्राम करेंगे वहां, तो ऐसे ही कर लिया अपन ने, जैसे था वैसे ले आए। अब यहाँ पर रिसेप्शन वगैरह बढ़िया देंगे और बढ़िया आशीर्वाद आशीर्वाद देने सब आएंगे, ठीक है भाई, आएंगे भाई। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, रिसेप्शन दिया जाता है। रिसेप्शन देने के कारण प्यारे दोस्तों, तो मेरी एक इच्छा है कि पद्मिनी क्या कहती है, पद्मिनी ये कहती है कि मेरी ये एक इच्छा है कि क्या इच्छा है कि आप ब्राह्मणों को भोजन करवाइए। कि क्या ब्राह्मणों को भोजन करवाइए। ये बहुत सारे ब्राह्मण आ जाते हैं यहाँ पर भोजन करने के लिए, यहाँ पर बहुत सारे ब्राह्मण आ जाते हैं। ठीक है कि आपकी इच्छा है तो पूरे चित्तौड़ के सारे ब्राह्मणों को नोता दे दीजिए और सारे ब्राह्मणों को यहाँ पर जीमने के लिए बुलाया जाता है। ये ब्राह्मण जीम रहे हैं यहाँ पर, और जीमने के पश्चात उपहार दिए जाते हैं। क्या दिए जाते हैं? उपहार दिए जाते हैं। किसको? ब्राह्मणों को। और वो उपहार कौन बांटती है भाई? ब्राह्मणों को उपहार दिए जाते हैं। और ब्राह्मणों को उपहार कौन देती है? पद्मिनी। कौन देती है? पद्मिनी। अब पद्मिनी क्या प्यार दोस्तों, यहाँ की रानी बन चुकी थी, तो रानी पद्मिनी यहाँ का उपहार देती है किनको? ब्राह्मणों को। और ब्राह्मणों को देते ही एक यहाँ पर एक कौन था? राघव चेतन। कौन था? राघव, राघव चेतन नामक तांत्रिक था। कौन था भाई? ये एक ब्राह्मणी था, लेकिन कहा जाता है इसकी बुरी नजर थी, और बुरी नजर किसके ऊपर पड़ जाती है? पर, पद्मिनी के ऊपर पड़ जाती है। और पद्मिनी को ये अपने मन ही मन चाहने लगता है। क्या मन ही मन चाहने लगता है, और पद्मिनी के चुप चुप के टोने टोटके करने लगता है। क्या करने लगता है? टोट टोने टोटके करने लगता है। एक दिन ऐसे ही दरबार में आ जाता है और कहा जाता है पद्मिनी की इसकी नजर उपहार पर थोड़ी थी, ये तो उपहार लेता था, ले रहा था उस समय भी किसके ऊपर? पद्मिनी के ऊपर। हत पतली कमर वाली बढ़िया शानदार सी अच्छी सी खासी सी कौन पद्मिनी उसको देख रहा था। और उसका दिल पद्मिनी के ऊपर आ जाता है भाई साहब, पद्मिनी के ऊपर किसका? राघव चेतन। जब राघव चेतन पद्मिनी को देखता है तो कहा जाता है कि इसकी, इसके लिए टोने टोटके करने लगता है और एक दिन दरबार में आ जाता है, दरबार में इससे आकर गार्डन में मिलता है, बातें करता है, बातें करने के पश्चात कहा जाता है पद्मिनी एक हाथ की चूड़ामणि उतार के इसको दे देती है, इसकी बातों से प्रभावित होकर। किससे? इसके राघव चेतन के की बातों से प्रभावित होकर पद्मिनी एक हाथ की चूड़ामणि उतार कर राघव चेतन को दे देती है। और इसका पता जब शाम को बेडरूम में आया, कौन? रतन सिंह कि रानी जी क्या बात है, आज तो बड़े खुश हो, लेकिन आपकी एक हाथ की चूड़ामणि कहाँ गई? ये कहाँ गई कि वो राघव चेतन था, अपने तांत्रिक था, वो गुरुदेव थे, इसको गुरुदेव कहकर पुकारा जाता था, पंडित था भाई, इसको गुरुदेव कहकर कि वो बातें चीतें कर रहे थे, तो उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई, तो मैंने कुछ को कर उसको दे दी, उसको दे दी, उसको दे दी। तो कहा जाता है इसके ऊपर क्या हो जाता है, शक हो जाता है किसके ऊपर? राघव चेतन के ऊपर। और ये बुलाता है कौन? राव रतन सिंह उसको बुलाता है, रावल रतन सिंह के द्वारा बुलाया जाता है और इस पर इसको क्या किया जाता है, यहाँ से निकाल दिया जाता है। साले आज तो की पद्मिनी ने तेरे को क्या दिए, चूड़ामणि दी हाथ की उतार के, और कल हो सकता है तो पद्मिनी को लेकर नहीं भग जाए, हाँ पद्मिनी को लेकर नहीं भग जाए। तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों, तो इससे यहाँ से निकाल दिया जाता है। कहां से निकाल दिया जाता है? इसके राज दरबार से निकाल दिया जाता है, यहाँ से मेवाड़ से निष्कासित कर दिया जाता है। किसको? मेवाड़ से निष्कासित कर दिया जाता है। किसको? राघव चेतन को। अब देखिए प्यारे दोस्तों, इस समय दिल्ली का शासक कौन? दिल्ली, दिल्ली का शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन। कौन था भाई? अलाउद्दीन खिलजी। और ये अब सोचता है कि मेरे को राघव चेतन, कौन? राघव चेतन जो सोचता है मैं कहां जाऊं, तो ये कहा जाता है कि यहां अलाउद्दीन खिलजी के यहां जाकर शरण लेता है। प्यारे दोस्त, अलाउद्दीन खिलजी के यहाँ चला जाता है राघव चेतन, और राघव चेतन यहाँ पर शरण लेने के पश्चात कहा जाता है प्यारे साथियों, एक तो आपको पता है कि पिछली क्लास में हमने भेजा था किसको, आपको पता है प्यारे दोस्तों, पिछली क्लास में हमने बात की थी, बात की थी किसको? एक तो केबरू और एक मोहम्मद शाह। कौन? केबरू और मोहम्मद शाह कहाँ चले गए थे? इसकी शरण में गए थे। ये मोहम्मद शाह और ये केबरू किसकी शरण में चले गए थे? हमें यहाँ से रण, यहाँ से कहाँ, सिवाना से इसके लूट के माल को लेकर कहाँ पहुंचे थे ये? ये कहाँ पहुंच गए थे भाई? वहां हमीर को, हमीर ने इसको शरण दी थी, ठीक है। एक तो ये हो गए, हमीर देव के पास शरण ले लेते थे, ठीक है। चलिए, और इसी के बीच में इसने टैक्स वसूला था यहाँ से समर सिंह, युद्ध का होगा उसका कारण था ये टैक्स वसूला था समर सिंह ने, ठीक है। अब कंडीशन क्या होती है इसी दौरान देखिएगा, क्या कंडीशन है भाई? कंडीशन ये होती है प्यारे दोस्तों कि यहां पर पद्मिनी और इसके बीच में अब राघव चेतन किसके, पास चला जाता है वहां, और अलाउद्दीन खिलजी के यहाँ जाकर कहता है कि भाई साहब मेरे को शरण दो, शरण दो। तो अब डायरेक्ट तो दे नहीं सकते, एक दिन ऐसे डायरेक्ट तो ये गया भी नहीं। और पहले कहा जाता है कि ये बांसुरी वादक था कौन, राघव चेतन, बढ़िया अच्छी बांसुरी बजाया करता था। जिन जंगलों में कहा जाता है कि जो कहा जाता है दिल्ली के आसपास के जंगलों में जाकर ये एक दिन बांसुरी बजा रहा था, तो उसी दौरान यहाँ पर शिकार खेलने के लिए कौन आया हुआ था, अलाउद्दीन खिलजी शिकार खेलने के लिए आया था। अलाउद्दीन खिलजी शिकार खेलने के लिए आया था। शिकार खेलने के दौरान ही इसकी बांसुरी की धुन सुनता है और इससे बड़ी मोहित करते, बांसुरी अलाउद्दीन खिलजी को बड़ी मोहित करती है कि ना, ऐसी नायाब चीज तो इसको पकड़ के लाओ, कौन है ये बांसुरी बजाने वाला, और बांसुरी बजाने वाला इतना अच्छा वादक कौन है। तो कहा जाता है ये मोहित हो जाता है किसके ऊपर, उसकी बांसुरी के ऊपर मोहित हो जाता है। किसकी बांसुरी के ऊपर, इसकी बांसुरी के ऊपर मोहित हो जाता है। मोहित हो जाने के पश्चात अलाउद्दीन किसको, इस राघव चेतन को बुलाता है। किसको बुलाता है भाई, इस राघव चेतन को बुलाता है सैनिकों के द्वारा, सैनिकों के द्वारा बुला लिया जाता है। बुला लेने के पश्चात क्या कंडीशन होती है, कंडीशन ये होती है प्यारे साथियों कि ये राघव चेतन को स्थान दे देता है अलाउद्दीन खिलजी अपने हरम में, अपने राज दरबार में स्थान दे देता है कि तू यही बांसुरी बजाते रहना, यही बांसुरी बजाते रहना। अब क्या कंडीशन, ठीक है भाई, रोजाना अलाउद्दीन खिलजी को बांसुरी तो सुनाता, लेकिन बात चीतें थोड़ी सी जान पहचान बढ़ती है, बढ़ने के पश्चात ये शरण में तो चला ही गया था इधर। अब बात ये होती है कि ये नारियों को देखने के पश्चात ये भी कहता है कि राघव चेतन अलाउद्दीन खिलजी से कहता है कि आपके यहाँ सब कुछ है लेकिन नारी सौंदर्य की कमी है। कि नारी सौंदर्य अपने यहाँ कैसे कमी है भाई, जाके हरम में देख, तूने देखी नहीं, एक से बढ़कर एक रानियां पड़ी है, इतनी मस्त मस्त आइटम है, हाँ, लेकिन कहा जाता है नहीं कि फिर भी नहीं है। कि किसकी बात कर रहे हैं, कि भाई साहब कि पद्मिनी की बात कर रहा हूं मैं। किसकी बात कर रहा हूं, चित्तौड़ की रानी पद्मिनी की बात कर रहा हूं। किसकी, चित्तौड़ की रानी। कहाँ की, चित्तौड़ की रानी पद्मिनी। कौन भाई, पद्मिनी। और पद्मिनी आपके दरबार में होनी चाहिए। कहाँ होनी चाहिए, आपके दरबार में होनी चाहिए, दरबार में होनी चाहिए, होनी चाहिए। ऐसे चढ़े के झाड़ पे चढ़ा देता है इसको, ठीक है। और ये इतनी सुंदर है कि हाँ भाई साहब इतनी सुंदर है। तो ये राघव चेतन की कहावत में आ जाता है कौन, अलाउद्दीन खिलजी। तो कहा जाता है कि अब ये पद्मिनी को प्राप्त करना चाहता है। किसको प्राप्त करना चाहता है, प्राप्त करना चाहता है। कौन चाहता है भाई, ठीक है, पद्मिनी को प्राप्त करना चाहता है। तो एक लेटर लिखता है।
कौन? अलाउद्दीन खिलजी। एक ही लिख दूं, अलाउद्दीन खिलजी किसको? रतन सिंह को। किसको? रतन सिंह को एक लेटर लिखता है। उस लेटर में क्या लिखता है? ये लेटर लिखकर कहाँ भेजता है? ये ये लेटर लिखता है, कहाँ पर भेजता है? मेवाड़ भेजता है। कहाँ भेजता है? मेवाड़ भेजता है। उसमें लिखा होता है कि आइए, क्या है साइट हेडपार्ट से आप परिवार के साथ आइए, हम आपका बड़ी अतिथि सम्मान करना चाहते हैं, आपसे मिलना जुलना हो जाए कि आप पूरे परिवार के साथ आइए मिलने के लिए। ऐसा पत्र किसको मिलता है? रतन सिंह को। जब इसका अलाउद्दीन खिलजी का लेटर मिलता है तो रिटर्न करके, अर्थात दूसरी बार रतन सिंह इसके जवाब में फिर पत्र लिखता है कि आप क्या मेहमान नवाजी करोगे साहब, आइए कभी मेवाड़, कि हम करते हैं, हम जानते हैं कि दिल्ली वालों की मेहमान नवाजी, धोखेबाज आदमी हो कि तुम, साले धोखेबाज आदमी हो तुम, हम करते हैं मेहमान नवाजी, और आइए कभी के मेवाड़। ये सब पत्र कौन लिखता है? मेवाड़ से कौन लिखता है? रतन सिंह। रतन सिंह ऐसा पत्र लिखता है कि आइए कभी मेवाड़ आइए, किस कब मेवाड़ आइए, ठीक है, ऐसा पत्र लिखता है। अब कंडीशन ये है कि दोनों से पत्र लिखा तो कहा जाता है कि अब युद्ध होना ही, अब तो एक अब संकट की घड़ियां टली नहीं सकती। और कंडीशन ये हो जाती है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन हो जाती है कि जहां से, कहां से, दिल्ली से, दिल्ली से कब प्यारे साथियों, 28, चलिए नेक्स्ट, दिल्ली से प्यारे दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी 28 जनवरी 1303 को रवाना होता है। कहां से? 28 जनवरी 1303। कब प्यारे दोस्तों? 28 जनवरी 1303 को अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली से रवाना होता है अपनी सेना लेकर, अपनी सेना लेकर। और कहा जाता है अंतिम जो निर्णायक युद्ध होता है वो कब हो जाता है प्यारे दोस्तों, मैं यहां बता देता हूं। ये सेना लेकर आता है, कहां आता है भाई? सेना लेकर आता है, कहां? ये सेना लेकर आ जाता है। और अंतिम जो निर्णायक युद्ध होता है प्यारे दोस्तों वो होता है 26 अगस्त। कब? 26 अगस्त 1303। कब? 26 अगस्त 1303 को अंतिम निर्णायक युद्ध हो जाता है। कौन सा? अंतिम, अंतिम निर्णायक निर्णायक युद्ध हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? अर्थात ये सफर, ये जो सफर है, इस सफर में कहा जाता है कि ये सेना लेकर आता है और कहां पर सेना रोकता है भाई? ये अपनी सेना को कहां पर रोकता है भाई? बीच में रास्ते में रोकेगा इसे। ये सेना लेकर आता है और सेना को कहां पर रास्ते में रोकता है, रास्ते में कहां पर प्यारे दोस्तों, यहां पर हम जिक्र करने जा रहे हैं इसकी। देखिएगा सिचुएशन ये है कि ये जो सेना लेकर आता है और सेना किस तरीके से यहाँ पर आगे की ओर बढ़ती है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन है। अब गंभीरी और बेड़च नदियों के बीच में, गंभीरी कौन सी? गंभीरी व बेड़च नदियों के मध्य में छह से आठ माह तक, कब? माह तक सेना रुकती है। कितने समय तक? छह से आठ महीने तक सेना रुकी रहती है। छह से आठ महीने तक का। अब आपको पता है सबसे पहले तो ये क्या करता है, सबसे पहले आता है डायरेक्ट दुर्ग पर कब्जा करने की सोचता है, लेकिन दुर्ग चित्तौड़गढ़ का, सॉरी हाँ चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है कि छोटा मोटा तो है नहीं, उसको पार पाना है नहीं। ये अपनी बड़ी सेना के साथ आता है अलाउद्दीन खिलजी, लेकिन इसको सफलता नहीं मिलती प्यारे दोस्तों। लगभग छः से आठ महीने हो जाते हैं और छः से आठ महीने आपको पता है कि पड़ा रहे, लॉकडाउन लगा लेगा, गेट दरवाजे बंद कर लेता है। रतन सिंह क्या करता है, दरवाजे बंद कर लेता है और यहाँ पर कैंप में जमा हुआ है अलाउद्दीन खिलजी अपनी सेना के साथ पड़ा हुआ होता है। पड़ा रहे कि पड़ा है तो कोई दिक्कत ही नहीं, हमारे पास तो खेती भी अंदर ही होती है, खेती कर लेंगे वहीं खा लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं। और क्या है, राघव चेतन भी इसके साथ ही आता है और राघव चेतन साथ में आता है तो कहा जाता है, तो इस दिन क्या हुआ, दिल्ली से सेना रवाना हुई। ठीक है, क्या हुआ भाई इस दिन तो क्या हुआ था, दिल्ली से सेना रवाना हुई। क्या? दिल्ली से, दिल्ली से सेना रवाना हुई। ठीक है, इस दिन क्या हुआ, दिल्ली से सेना 28 जनवरी को रवाना हो जाती है और 6 से 8 महीने तक कहां पर पड़ी हुई रहती है भाई, गंभीरी और बेड़च नदियों के बीच में कुछ क्षेत्र है, यहाँ पर पड़ी रहती है। अमीर खुसरो और राघव चेतन इसमें शामिल थे। इस सेना में कौन, एक तो कहा जाता है इसका विद्वान था, एक तो अमीर खुसरो, कौन? अमीर, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो और एक राघव चेतन, राघव चेतन जो ब्राह्मण था वो साथ में आया था साला, ये दोनों इस सेना में शामिल थे। सेना में सेना में शामिल थे ये। ये सेना में शामिल थे दोनों के दोनों। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों दोनों कहाँ थे? सेना में शामिल हुआ थे। और शामिल होने के बाद भी कहा जाता है इस सेना में, देखिए अब क्या कंडीशन है, छह से आठ महीने तक बंद में पनाह रखा और कहा जाता है हम भीतर ही कर लें। अब जब इसको सफलता नहीं मिली प्यारे दोस्तों, इसी दौरान एक सिसोदा छह सात महीने तक यहाँ पर घेरे डाला ही रखा था। इसी दौरान एक सिसोदा ठिकाना पड़ता था यहाँ पास में। कौन था? सिसोदा ठिकाना। कौन सा प्यारे दोस्तों? सिसोदा ठिकाना। और सिसोदा ठिकाने का जो ठिकानेदार था वो था लक्ष्मण सिंह। कौन था भाई? लक्ष् सामंत लक्ष्मण सिंह था सिसोदा का, जो अपने सात पुत्रों के साथ इसी दौरान इसी बीच में कहा जाता है ये सिसोदा ठिकाने का सामंत था लक्ष्मण सिंह, वो इसके ऊपर आक्रमण कर देता है। आक्रमण कर देने के पश्चात अपने सात पुत्रों के साथ ये वीर गति को प्राप्त हो जाता है। इसी दौरान इन छह सात महीनों में, इसी दौरान क्या होता है प्यारे दोस्तों, सिसोदा, इन छह सात महीनों की बात करें, इसी दौरान सिसोदा ठिकाने ठिकाने का सामंत लक्ष्मण सिंह लक्ष्मण सिंह अलाउद्दीन की सेना से अलाउद्दीन की सेना से अपने सात पुत्रों के साथ, सात पुत्रों के साथ लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त होता है, वीर गति को प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। ठीक है, इन्हीं बीच में कहा जाता है कि मध्य में जो ये सेना ठहरी हुई थी उसी दौरान ये आक्रमण कर दिया जाता है। और ठाकुर लक्ष्मण सिंह था कहाँ का? सिसोदा का, सिसोदा ठिकाने का ठाकुर था या सामंत था लक्ष्मण सिंह। ये अपने सात पुत्रों के साथ इस युद्ध में क्या होता है भाई, वीर गति को प्राप्त हो जाता है। ये उल्लेख कहाँ पर किया गया है भाई? ये कुंभलगढ़ प्रशस्ति में। ये उल्लेख हमें कहाँ से मिलता है? ये हमें जानकारी मिलती है, कहाँ से मिलती है? ये कुंभलगढ़ प्रशस्ति से। ये जानकारी हमें, यह उल्लेख, यह उल्लेख कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ प्रशस्ति से मिलता है, प्रशस्ति से मिलता है। कहां से मिलता है भाई? ये जानकारी हमें कौन देता है? कुंभलगढ़ प्रशस्ति ऐसी जानकारी हमें देती है और ये जानकारी हमें प्राप्त होती है। ध्यान रखिएगा प्यारे दोस्तों, ये सारी जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है। अलाउद्दीन खिलजी के सिसोदा का ठिकाना कार जो लक्ष्मण सिंह वीर गति को प्राप्त होता है, ये जानकारी हमें कुंभलगढ़ प्रशस्ति देती है। अब कंडीशन क्या है, अब सेना यहाँ पर है, लेकिन क्या होता है, अब ध्यान से सुनिएगा प्यारे। जब सेना यहाँ पर है, अब युद्ध भी करना है, उसी दौरान क्या होता है प्यारे दोस्तों, एक कूटनीतिक चाल चलता है। जब इसे सफलता नहीं मिलती, तो जब इसे सफलता नहीं मिलती देख अलाउद्दीन खिलजी क्या चलता है, कूटनीतिक चाल चलता है। और सैनिकों ने भी सोचा भाई बरसात नहीं आ जाए कि नहीं तो यहाँ की नदियां की बहुत उफान पे आती है, साले ने पटक रखा है यहाँ पर, हा? साले ने पटक रखा है। सेना भी सोचने लगी, कुछ सरदार थे वो सोचने लगे कि बावड़े बना रहा है साला, यहाँ ना तो आक्रमण कर रहा, कुछ नहीं किया, घेरा बनाकर इतने दिनों से डाल रखे, छह से आठ महीने हो गए। और कहा जाता है बरसात का समय आ गया तो हम ऐसे ही मर जाएंगे कि नदियों में भेज जाएंगे, आधे कहाँ जाएंगे कोई पता ही नहीं है। तो ऐसा सोचने के पश्चात जब बरसात से पहले इसने दिमाग लड़ाया, किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने, और पत्र लिखा, किसको, किसको पत्र लिखा, भाई हम तो सेना को वापस भेज रहे हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने किसको, रावल रतन सिंह को पत्र लिखा। किसको पत्र लिखा, रतन सिंह को पत्र लिखा। और लिखा पत्र में क्या, इस पत्र में लिखा कि हम सेना को तो वापस भेज रहे हैं। क्या ये पत्र लिखकर किसके पास भेजता है, रतन सिंह के पास। किसके पास, रतन सिंह के पास भेजता है। और इधर कौन, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी इस पत्र को कहाँ भेज देता है भाई, रतन सिंह के पास भेजता है। इस पत्र को भेजता है अलाउद्दीन खिलजी कि हम तो सेना को तो वापस भेज रहे हैं और हम आपकी मेहमान नवाजी के लिए आए। क्या आपने पत्र लिखा था, आपने पत्र लिखा था कि हम आपकी मेहमान नवाजी देखना चाहते हैं और आपकी मेहमान नवाजी के लिए हम आप यहाँ से दिल्ली से चलकर यहाँ आए हैं। ठीक है भाई, ठीक है कि मेहमान नवाजी किस तरह आए। तो रतन सिंह ने उल्टा पत्र इसको लिखा और पत्र में लिखकर भेजा कि आप सुल्तान से मिलना चाहते हैं, अर्थात रतन सिंह से मिलना चाहते हैं, तो आप बिना सेना के इकल्ले कौन, इकल्ला कौन अलाउद्दीन खिलजी राज दरबार में आ सकता है और इजाजत है इसको। कहा जाता है इकल्ला कौन जाता है उपस्थित होने के लिए, अलाउद्दीन खिलजी इकल्ला चला जाता है। कहाँ पर प्यारे दोस्तों, लेकिन वो पहले से ही सैनिक बंदोबस्त करके जाता है, बाहर सैनिक बंदोबस्त कर रखे जाता है। और कहा जाता है कि वहां पर जाने के पश्चात देखता है, देख के खूब मेहमान नवाजी करता है और रामाशा में होती है, भाई साहब मजे आ गए कि आपकी मेहमान नवाजी तो बहुत उच्च स्तर की मेहमान नवाजी ये वो, लेकिन आपके परिवार वाले दिखाई नहीं दे रहे, वो कहाँ है? अरे आपके परिवारजन नहीं दिखाई नहीं दे रहे, वो कहाँ है? बस यही मेरा परिवार है, ये देख रहे आप, ये लगे ये सारे मेरे परिवार ही है, जैसे सारे मेरे परिवार है। नहीं नहीं नहीं, उसकी बात नहीं कर रहा, आपके बच्चे बच्चे भी तो होंगे और रानियां वगैरह, एक बार रानियों से तो मिलवाओ। कि नहीं, कि ये मत के कि साले ने सारे ने तलवार निकाल के, सारे सैनिक बैठे थे आसपास, रानियों का नाम लेते ही कि तलवार आ गले पे आ गए।
ये बावड़िया हो मैं भी इतना बावड़ा नहीं हूँ कि तुम मेवाड़ वाले हो और मैं एक अतिथि हूँ, अतिथि का सम्मान करना तुम्हारा धर्म है, तुम कभी भी मेरे को नहीं मारोगे, इतना बावड़िया मैं भी नहीं हूँ, इतना बेवकूफ मैं भी नहीं हूँ कि कल्ला निहत्ते तलवार, बिना तलवार के यहाँ आ जाऊंगा। तलवार वलवार सब बाहर ही रखवा ली थी गेट कीपर ने। अब गेट कीपर ने रखवा ही ली तो कहा जाता है जब ऐसी कंडीशन हो ही गई तो बात यह है कि कहा जाता है कि अब क्या करें, करना क्या है, करना कुछ नहीं है, इतना कह ही रहा है। अगर युद्ध टल जाता है तो रानी से जाकर पूछा रतन सिंह ने कि भाई ये सब बात है, युद्ध टल जाता है तो कर लेते हैं, एक बार झलक ही तो देखने दिखा दे, झलक दिखला जा, वो वाली कंडीशन, एक झलक एक बार आजा आजा झलक दिखला जा, वो वाली कंडीशन पर दोस्तों ठीक है कि झलक तो दिखला दूंगा, लेकिन पानी की परछाई में आपकी झलक देखनी पड़ेगी। कहा जाता है प्यारे दोस्तों इस प्रकार से ये पानी का तालाब है, यहाँ पर झरोके में ये महल बना हुआ है, ये महल बना हुआ है, इस झरोके के ऊपर कौन है, रानी पद्मिनी खड़ी होती है, और ये इसकी परछाई रानी पद्मिनी की कहाँ पर पड़ती है, यहाँ पर पड़ती है। पूरी रानी पद्मिनी देखता है कौन, अलाउद्दीन खिलजी इधर से देखता है। अलाउद्दीन खिलजी देखने के पश्चात इसके ऊपर, किसके ऊपर, रानी पद्मिनी के पहले तो मन में विश्वास ही था, लेकिन विश्वास ही था कि बहुत सुंदर होगी, लेकिन अब तो और दिल और दिमाग में किसके, इसके दिल और दिमाग में रानी पद्मिनी छा जाती है, किसके, अलाउद्दीन खिलजी के, और अलाउद्दीन खिलजी के पद्मिनी छा जाती है प्यारे दोस्तों। तो क्या करता है यहाँ पर, करता क्या है प्यारे दोस्तों, करता कुछ नहीं कि यहाँ पर अब क्या है, इसको प्राप्त करने की लालसा और तेज हो जाती है किसको, रानी पद्मिनी को। और जब ठीक है कि भाई चलते हैं रामश्यामी करके, अब बाहर ही निकलने कि अब मेहमान आए हैं, तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन है यहाँ पर चित्तौड़गढ़ दुर्ग की सिचुएशन देखें आप, सिचुएशन देखें तो क्या कंडीशन है, इस कंडीशन को देखें तो कहा जाता है, इस कंडीशन को देखें तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़ दुर्ग की देखें तो इस तरीके से यहाँ पर चित्तौड़गढ़ का दरवाजा, मुख्य दरवाजा, और ये दरवाजा है, इस दरवाजे के बाहर, इस दरवाजे के बाहर जो रास्ता बना हुआ है ये देखिएगा, इस तरीके का ये रास्ता बना हुआ है। इस रास्ते में भी कितने दरवाजे प्यारे दोस्तों, ये एक दरवाजा यहाँ, दूसरा दरवाजा यहाँ, तीसरा दरवाजा यहाँ, ये से दरवाजे बने हुए, क्या बने हुए हैं, दरवाजे बने हुए हैं। क्या बने हुए हैं भाई, इस तरीके के दरवाजे, यहाँ एक दरवाजा, दूसरा दरवाजा यहाँ, तीसरा दरवाजा यहाँ, चौथा दरवाजा यहाँ, और चार पाँच छः और एक ये सात दरवाजे थे। और सात दरवाजे से ऊपर कहाँ, ये अंतिम दरवाजा ये था, और इस अंतिम दरवाजे से प्रवेश किया जाता था। इस प्रकार के दरवाजे, तो सात दरवाजे पार करके किसको, लगभग तीन से चार किलोमीटर की दूरी पार करके सी ऑफ करने के लिए रावल रतन सिंह किसको जाता है, किसको सी ऑफ करने के लिए जाता है, अलाउद्दीन खिलजी को। तो कहा जाता है इसका नाम था पहला दरवाजा कौन सा प्यारे दोस्तों, इसका।
प्रथम जो दरवाजा माना जाता है इसको कहते हैं पाडन पोल या पाडन पोल। कौन सा? पाडन पोल। दूसरा भैरव पोल, भैरव पोल, ठीक है। तीसरा हनुमान पोल, हनुमान पोल। चौथा गणेश पोल, गणेश पोल। और पांचवा जोड़ला पोल, जोड़ला पोल। और छठवा लक्ष्मण पोल, लक्ष्मण पोल। और ये दुर्ग का अंतिम दरवाजा इसे कहते हैं राम पोल। कौन सा प्यारे दोस्तों? ये राम पोल इसका अंतिम दरवाजा। यहां से लेकर यहां तक सात दरवाजों को पार करके जाना पड़ेगा। कितने दरवाजों को पार करने पड़ेगा? सात दरवाजों को। अलाउद्दीन खिलजी यहां से किसके साथ? राव रतन सिंह सी ऑफ करने के लिए यहां दरवाजे के बाहर जाता है और कहा जाता है यहीं पर किसके सैनिक? अलाउद्दीन खिलजी के सेना थी। ये रावल रतन सिंह है और रावल रतन सिंह को अलाउद्दीन खिलजी के सैनिक क्या कर लेते हैं? यहीं पर बंदी बना लेते हैं। किसको? रावल रतन सिंह को यहीं पर क्या कर लेते हैं? ये बंदी बना लेते हैं। और बंदी बनाकर कहाँ ले जाते हैं? दिल्ली ले जाते हैं। कहाँ ले जाते हैं भाई? दिल्ली ले जाते हैं। और दिल्ली ले जाने के पश्चात कहां पर बंदी बना लिया? रावल रतन सिंह को सियोप करने के लिए गया था प्यारे दोस्तों। ये मेहमान नवाजी करने के पश्चात अलाउद्दीन खिलजी ने चालाकी से इसकी सेना के साथ ही किसको? रतन सिंह को बंदी बना लिया। बंदी बनाकर कहां ले जाता है? ये दिल्ली ले जाता है। इसको रतन सिंह को कहां ले जाता है भाई? दिल्ली ले जाता है। कहां ले जाता है? दिल्ली ले जाता है। कहां ले जाता है भाई? दिल्ली ले जाता है। और दिल्ली ले जाकर वहां पर यहां पर पत्र लिखता है और पत्र लिखकर कहां भेजता है? मेवाड़ भेजता है। मेवाड़ रानी पद्मिनी को पत्र मिलता है कि आपको रतन सिंह चाहिए तो आपको क्या करना होगा, अर्थात रानी पद्मिनी को हमारे राज दरबार में छोड़ना होगा या अपने महलों में छोड़ना होगा, तो रतन सिंह पुनः प्राप्त हो सकता है। ठीक है, अब कहा जाता है कि ये सारी तैयारियां इससे पहले की थी। अब कंडीशन क्या होता है प्यारे दोस्तों, यहां से दिल्ली ले गया, दिल्ली ले जाने के पश्चात अब क्या करता है, तो यहां से गोरा और बादल, पद्मिनी के चाचा और भतीजा थे। कौन थे? एक गोरा और बादल। कौन प्यारे दोस्तों? गोरा और बादल। एक गोरा ये भतीजा था, कौन था भाई? ये भाई था। गोरा क्या था? इसका भाई लगता था। और बादल क्या था? गोरा और बादल ये चाचा था। किसका? चाचा और भतीजा थे दोनों, ठीक है, चाचा और भतीजा था दोनों, ठीक है। किसके? ये पद्मिनी के। और पद्मिनी के भाई और चाचा तो थे ही सही, ये सेनापति भी थे। किसके सेनापति थे? राव रतन सिंह को सेना सेनापति थे। ये क्या राव रतन सिंह ने अपने सेनापति बना रखा था इसको, क्या सेनापति बना रखा था, सेनापति बना रखा था। इन सेनापतियों को पत्र मिलता है तो कहा जाता है ये पुनः पत्र लिखकर भेजते हैं, एक योजना बनाते हैं। योजना के दौरान कि पत्र लिखकर भेजते हैं हम कि किसको, अलाउद्दीन खिलजी के पास है, के, के पास क्या पत्र लिखकर भेजते हैं, हम इकल्ली पद्मिनी को ही नहीं भेज रहे, पद्मिनी के साथ 1600 डोलियां, 1600 कन्याएं और भेज रहे हैं। तो 1600 कन्याएं और भेज रहे हैं, तो ऐसा पत्र लिखकर किसके पास भेजते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के पास भेजते हैं। अलाउद्दीन खिलजी को जब ये पत्र मिलता है तो वो खूब राजी होता है, खूब खुशी होता है। और खुशी होने के बावजूद कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या है कि भेज दीजिए भाई, तो डोलियां तैयार की जाती है, 1600 पालकियां तैयार की जाती है। और उसमें क्या किया जाता है भाई, 1600 पालकियां तैयार की जाती है, 1600 पालकियां तैयार की जाती है। इस तरीके की पालकियां तैयार कर ली जाती है। और पालकियां तैयार करने के पश्चात ये पालकियां तैयार कर ली, और बड़ी बड़ी पालकियां तैयार करने के पश्चात इसमें कौन, राजपूत योद्धा, कौन प्यारे दोस्तों, राजपूत योद्धा नारी के वेश में, इसमें नारी का वेश धारण करते हैं। और कहाँ पर, ये कहा जाता है गुड़गांव के पास तो बड़ी सेना तैयार करके छोड़ दी जाती है। गुड़ कहां पर, गुड़गांव, गुड़गांव, गुड़गांव दिल्ली के पास है, गुड़गांव के पास बड़ी सेना छोड़ दी जाती है। और इन 1600 डोलियों को कहां भेज दिया जाता है भाई, 1600 डोलियों को कहां भेज दिया जाता है, राव अलाउद्दीन खिलजी के पास भेज दिया जाता है। ये डोलियां लाइन से जाकर खड़ी हो जाती है। लाइन से जाकर खड़ी हो जाने के पश्चात क्या कहता है कि एक शर्त है कि पहले पत्र पहुंचाया जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी के पास आने से पद्मिनी, पहले पद्मिनी राव रतन सिंह से मिलेगी। तो फिल्मी स्टाइल में देखिए प्यारे दोस्तों किस प्रकार से फिल्मी स्टाइल में जब नायक की किसी घरवाले को कोई नायक की घरवाले सॉरी नायक के घरवाले को कोई गिरफ्तार कर लेता है या विलन गिरफ्तार कर लेता है तो किस प्रकार से मिलने के लिए भेजता है। एक तरफ तो अलाउद्दीन की खिलजी की सेना, इधर अलाउद्दीन खिलजी का कैंप यानी कि अलाउद्दीन खिलजी, और इधर से पाल के ये अलाउद्दीन खिलजी का महल है इधर, ठीक है। और इधर में कौन आता है भाई, ये रतन सिंह, और इधर से पद्मिनी आएगी। पहले कहां पर दोनों बीच में मिलेंगे, दोनों आपस में मिलेंगे, जीने के लिए एक मुलाकात जरूरी है शरण, ठीक है। इधर से रतन सिंह और इधर से पद्मिनी, ये बीच में इन दोनों की मुलाकात होती है, ठीक है। दोनों से मुलाकात होती है कि पद्मिनी ये क्या किया है तूने, और पद्मिनी के वेश में पद्मिनी नहीं गई थी। ऐसी मान्यता है कि गोरा पद्मिनी का भेष धारण करके कि तू कौन, कि मैं गोरा, कि क्या लेने आया, कि मैं आपको छुड़ाने आया, कि क्या योजना है, कि योजना ये है कि गुड़गांव के पास तो बहुत बड़ी सेना है और इसके साथ ही 1600 पालकियां, 1600 पालकियों की चार चार ड्राइवर भी है इतने साल, और उसमें दो दो व्यक्ति और बैठे हुए हैं महिलाओं के वेश में, तो इतने सारे योद्धा हमारे बाहर खड़े हुए। ये सारी बात किसको बता देते हैं, ये आपस में वार्तालाप करते हैं। वार्तालाप करने के पश्चात रतन सिंह यहाँ से निकल जाता है। निकल जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर दोनों सेनाओं के बीच घमासान युद्ध होता है। क्या होता है, इन दोनों सेनाओं के बीच क्या होता है, युद्ध होता है। युद्ध में कहा जाता है कि यहाँ पर रतन सिंह यहाँ से भागने लगता है, रतन सिंह यहाँ से भागने लगता है, और भागने लगता है तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों भागकर कहाँ चित्तौड़ पहुंचता है, दिल्ली से चित्तौड़ पहुंचता है, दिल्ली से चित्तौड़ आ ही जाता है। आ जाने के पश्चात यहाँ पर क्या कंडीशन होता है, यहाँ पर पूरी सेना को पराजित कर देती है अलाउद्दीन खिलजी की सेना। किस सेना को पराजित कर देती है? अलाउद्दीन खिलजी की सेना पराजित कर देती है। लेकिन इसका पता किसका, रतन सिंह का पता किसको? अलाउद्दीन खिलजी को लगता है। किसको? अलाउद्दीन खिलजी को लगता है। अलाउद्दीन खिलजी रतन सिंह का पीछा करता है। पीछा करते हुए कहां पर पहुंचता है? पीछा करते हुए पहुंचता है कहां पर प्यारे दोस्तों? अब कंडीशन क्या है कि मेवाड़ आ जाता है। कहां पर आ जाता है भाई? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में आता है। और दुर्ग के पहले ही यहाँ पर ही दोनों मिल जाते हैं। कौन मिल जाते हैं भाई? दोनों मिल जाते हैं। कौन मिल जाते हैं? इधर से रतन सिंह और रतन सिंह और कौन? अलाउद्दीन खिलजी, दोनों के मध्य क्या होता है? युद्ध होता है। और युद्ध होता है दोनों के बीच में। और यहाँ पर रतन सिंह क्या होता है? वीर गति को प्राप्त हो जाता है। कौन? रतन सिंह। कौन प्यारे दोस्तों? रतन सिंह क्या होता है? वीर गति को प्राप्त हो जाता है। कौन होता है? रतन सिंह वीर गति को प्राप्त हो जाता है, वीर गति को प्राप्त होता है, वीर गति को प्राप्त हो जाता है। और कहा जाता है कि ये किसकी तरफ? दुर्ग की ओर बढ़ता है। तो आपको पता है कि यहाँ पर पहले ही सूचना मिल गई थी रतन सिंह को कि पद्मिनी जोहर कर चुकी है, पद्मिनी जोहर कर चुकी है। क्या कर चुकी है? जोहर कर चुकी है। तो कहा जाता है कि यहाँ पर ये रतन सिंह मारा जाता है। और इधर ये जब किधर बढ़ा, ये अलाउद्दीन खिलजी किसकी तरफ बढ़ा? दुर्ग की तरफ पहुंचा। तो दुर्ग में गया तो पद्मिनी कहाँ है? पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए तो गया था, लेकिन पद्मिनी तो पहले ही जोहर कर चुकी थी। पद्मिनी पहले ही जोहर कर चुकी थी। तो कहा जाता है कि ये निहत्थे जो निसहाय या बिना बात के कहा जाता है कि यहां पर तीस हजार सैनिकों का, तीस हजार लोगों का कत्लेआम कर देता है। तीस हजार व्यक्तियों को काट देता है, व्यक्तियों को मार देता है या काट देता है। मार देता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। बिना मतलब के जो शांति से बैठे हुए खा रहे थे लोग, उनके ऊपर क्या करता है? बहुत बुरा अत्याचार करता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। और कहा जाता है कि ये तीस हजार व्यक्तियों को मरवा मरवा देता है। कहां पर? अलाउद्दीन खिलजी। कहां पर प्यारे दोस्तों? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। और कहा जाता है इसका अंतिम अधिकार कब प्यारे दोस्तों? कब अंतिम अधिकार जो है, अंतिम अधिकार 26 अगस्त। कब? 26 अगस्त को, 26 अगस्त 1303 में, 26 अगस्त 1303 को अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी किस पर? चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है? अधिकार, अधिकार कर लेता है। और यहां पर अपने पुत्र, यहां पर अपने पुत्र, अपने पुत्र खिज्र खां को नियुक्त करता है। किसको? खिज्र खां को नियुक्त करता है, नियुक्त करता है, ठीक है, खिज्र खां को नियुक्त करता है। यहाँ का किलेदार किसको? खिज्र खां को नियुक्त कर देता है। चित्तौड़ का नाम बदलकर, चित्तौड़ का नाम बदलकर, नाम बदल कर खिजराबाद कर देता है। क्या कर देता है भाई? खिजराबाद कर देता है। क्या कर देता है? खिजराबाद कर देता है। और बात करें यहाँ पर चित्तौड़ का नाम बदलकर क्या कर दिया इसने? खिजराबाद कर देता है। और कुछ समय के पश्चात कौन यहाँ पर? खिजराबाद। देखिएगा कौन प्यारे दोस्तों, ये खिज्र खां, खिज्र खां कुछ समय पश्चात, कुछ समय पश्चात मालदेव सोनगरा को नियुक्त करके यहां से दिल्ली चला जाता है। मालदेव सोनगरा, सोनगरा, सोनगरा को चित्तौड़ को चित्तौड़ सौंपकर, सौंपकर दिल्ली चला जाता है। कहाँ चला जाता है भाई? दिल्ली चला जाता है, ठीक है। कहाँ चला जाता है भाई? ये दिल्ली चला जाता है। और बाद में कहा जाता है कि इसके ऊपर इसकी जानकारी हमें अमीर खुसरो की पुस्तक, किसकी? अमीर खुसरो, खुसरो की पुस्तक कौन थी? खजाइन उल फतूह, खजाइन उल फतूह से मिलती है, खजाइन उल फतूह से मिलती है। ये अब किसका अधिकार हो जाता है भाई? और कहा जाता है 1303 में क्या हो जाता है, अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार किस पर? चित्तौड़ पर हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही काफी प्यारे दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों। चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और क्या करना मत भूलिए, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए प्यारे दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।